हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? मैं आपका दोस्त राहुल वर्मा, उम्मीद करता हूं आप सभी अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना। और अब आप लोग मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। आपको मेरी Instagram आईडी स्क्रीन पे शो हो रही होगी, जाओ जाके फॉलो करो। आपकी कोई भी क्वेरीज हो आप मुझे वहां मैसेज कर सकते हो, डीएम कर सकते हो। मैं आपकी क्वेरीज को 24 से 48 घंटे के अंदर अंदर सॉल्व करने का ट्राई करूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखो दोस्तों, ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि ये वीडियो ब्रांड बिल्डिंग के ऊपर होने वाली है कि आप लोग कैसे अपना ब्रांड बना सकते हो, कैसे बड़े-बड़े कॉम्पिटिटर्स को टक्कर दे सकते हो, कैसे उसको ऑनलाइन सेल कर सकते हो, Amazon पे अपना ब्रांड लिस्ट करके अच्छे खासे ऑर्डर्स लेकर आ सकते हो। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना। देखो, मेरे पास बहुत सारे सेलर्स के क्वेश्चन आते हैं कि क्या हम लोग मोबाइल एसेसरीज गफ्फार से लाकर लिस्ट कर दे तो हमारे ऑर्डर्स आ जाएंगे। बिल्कुल ले आओ, मैं मना नहीं करूंगा। कौन रोक रहा है आपको लेकर आने के लिए? बिल्कुल ले आओ, लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाओ। देखो, ये एक मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं पर्टिकुलर कैटेगरी का। आप मोबाइल एसेसरीज लेकर आओगे गफ्फार से, ठीक है, आप लिस्ट कर दोगे, ऑर्डर कैसे लेकर आओगे? ऐड चला दोगे, ऐड चलाओगे, एक दो दो चार दस ऑर्डर आ जाएंगे। जब ऐड का पैसा खत्म होगा फिर ऑर्डर आने बंद हो जाएंगे। देखो, बोट एक बहुत बड़ी कंपनी है। आजकल ना बोट भी अपना नेक बैंड 800 से 1000 रुपए के बीच में बेच देता है। आप लोग अगर सपोज करो कोई नेक बैंड गफ्फार से लेकर आए, जो कि सबसे सस्ती मार्केट है मोबाइल एसेसरीज की, आप कितने का लगा लोगे? 600 का, 700 का? इससे कम में तो नहीं बेचोगे ना, बेचोगे तो नुकसान में जाओगे। अगर 600-700 का आप लगाओगे और बोट वही नेक बैंड 800-900 का दे रहा है अपना नेक बैंड, तो कोई आपका क्यों लेगा? बोट क्यों नहीं खरीदेगा? तो इसी के मामले में यह वीडियो है कि आपको अपना ब्रांड बिल्ड कैसे करना है। देखो, ब्रांड बिल्डिंग का पूरा प्रोसीजर आपको बताऊंगा मैं, लेकिन पहले Amazon पे आपको अकाउंट कैसे बनाना है, आज की डेट में Amazon का क्या ऑफर चल रहा है, आपको क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, ये सारी चीजें मैं एक थोड़ा ब्रीफ कर देता हूं, क्योंकि जो लोग बिल्कुल शुरुआत करने जा रहे हैं, ठीक है, Amazon पे कैसे उनको सेल करना है, तो उनको भी पता चल जाए। हालांकि मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं इसके ऊपर, लेकिन एक छोटा सा ब्रीफ दे देता हूं। देखो, Amazon इंडिया का मोस्ट विजिटेड शॉपिंग डेस्टिनेशन है, सभी लोगों को पता है। करोड़ों कस्टमर्स Amazon के साथ जुड़े हुए हैं और Amazon 100% सर्विसेबल पिन कोड्स को इंडिया में कवर करता है। 10 लाख से ज्यादा सेलर्स Amazon पे अपना बिजनेस ग्रो कर रहे हैं और 7 डेज पेमेंट का बेनिफिट उठा रहे हैं। Amazon dot in पे अकाउंट बनाना बहुत ही सिंपल है।
जिसका Amazon कोई चार्ज नहीं करता है। आपको बस चाहिए जीएसटी नंबर, बैंक अकाउंट, एक पैन कार्ड और एक ईमेल आईडी। बस ये चार चीजें आपको चाहिए। और अगर आपके पास जीएसटी नंबर नहीं है तो भी आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। Amazon ऑफर कर रहा है अपनी थर्ड पार्टी सर्विस को, जो आपको जीएसटी बनाने में मदद करेगी, वो भी सिर्फ साढ़े तीन सौ रुपए से शुरू है उनकी ये सर्विस। और Amazon अभी आपको सपोर्ट दे रहा है दस प्रोडक्ट लिस्टिंग तक का, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आपको और ज्यादा जानना है ऑनगोइंग प्रमोशंस के बारे में जो कि थर्ड पार्टी service provider दे रहे हैं, तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे रहा हूं, जाइए उस लिंक पे क्लिक करिए, आपको पता चल जाएगा और क्या-क्या ऑफर्स चल रहे हैं, ठीक है। और एक चीज ध्यान से सुनो, अगर आप लोग आज ही Amazon पे अपना अकाउंट बनाते हो तो आपको रेफरल फीस पे 50% तक का वेवर मिलेगा हर कैटेगरीज पे। तो जाइए, जाकर लिंक पे क्लिक कीजिए और Amazon dot in पे अपने आप को रजिस्टर कीजिए। देखो दोस्तों, ये तो था कि आपको Amazon dot in पे अकाउंट कैसे बनाना है और Amazon अभी क्या-क्या ऑफर्स आपको दे रहा है। बात करते हैं ब्रांड बिल्डिंग की। देखो, मैंने एक एग्जांपल लिया बोट का, लेकिन ये पर्टिकुलर एक कैटेगरी का एग्जांपल है जो हर कैटेगरी पे लागू होता है, ठीक है। अगर बोट अपना नेक बैंड आठ सौ रुपए का दे रहा है, जस्ट एग्जांपल, और आपका बैक, नेक बैंड छह सौ रुपए का है, तो हर कोई बोट लेगा ना, आपका क्यों लेगा? तो आपको ऐसा क्या करना पड़ेगा कि लोग आपके प्रोडक्ट को लें, ठीक है भाई। सबसे पहले बोट आठ सौ रुपए में क्या-क्या फीचर्स दे रहा है। एग्जाम्पल सपोज करो कि बोट का जो चार्जिंग टाइम है वो डेढ़ घंटे का है, बोट का प्लेबैक टाइम है वो आठ घंटे का है, बोट एक साल की वारंटी दे रहा है। ये सारे फीचर्स बोट दे रहा है। जो आप नेक बैंड दे रहे हो, क्या उसमें ये सारे फीचर्स हैं? सिर्फ लिखने के लिए नहीं, ये सारे फीचर्स होने चाहिए, ठीक है। अगर बोट डेढ़ घंटे का चार्जिंग टाइम दे रहा है तो क्या आपका नेक बैंड भी एक घंटे या डेढ़ घंटे का चार्जिंग टाइम दे रहा है? अगर बोट का क्या नाम है प्लेबैक टाइम आठ घंटे का है, तो क्या आपके नेक बैंड का जो प्लेबैक टाइम है वो बोट से ज्यादा है, दस घंटे का या बारह घंटे का है? अगर बोट एक साल की वारंटी दे रहा है तो क्या आप भी एक साल की या उससे ज्यादा की वारंटी दे रहे हो? ये कंपैरिजन आपको करना होगा। बोट की जो साउंड, क्या नाम है, साउंड क्वालिटी है, क्या आपके नेक बैंड की भी साउंड क्वालिटी वैसी या उससे बेटर है? देखो, ये जो क्या नाम है कंपैरिजन है ना, जब तक ये नहीं करोगे तब तक आप ब्रांड बिल्डिंग नहीं कर पाओगे। अपने कॉम्पिटिटर को देखो कि वो क्या क्वालिटीज दे रहा है, कितने प्राइस में, और आपके प्रोडक्ट में वो क्वालिटीज हैं या नहीं है, ठीक है। तो अगर आप ये कंपैरिजन करोगे तो आप अपना ब्रांड बिल्ड कर सकोगे। देखो ये तो मैंने एक बोट का एग्जांपल लिया, एक और क्या नाम है कंपनी है मोबाइल एसेसरीज की, पीट्रॉन। हालांकि वो बोट के टक्कर की नहीं है, लेकिन उसके ऑर्डर्स भी बहुत ज्यादा हैं, ठीक है, बहुत जबरदस्त ऑर्डर्स हैं उसके भी। तो आप भी अपना एक ऐसा ब्रांड बिल्ड कर सकते हो। अगर आप लोग कभी आपने सर्च किया हो, जो चाइना से माल आता है मोबाइल एसेसरीज का, बहुत जबरदस्त क्वालिटी में आता है, ठीक है। नेक बैंड एक से एक क्वालिटी के हैं, आप अपना ब्रांड बना के उनको सेल कर सकते हो, आप फायदा उठा सकते हो इन सब चीजों का, लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी, आपको रिसर्च करना पड़ेगा। ये तो मैं सिर्फ एक मोबाइल एसेसरीज की कैटेगरी की बात कर रहा हूं, हर कैटेगरी में यही रूल अप्लाई होता है। ब्रांड बिल्डिंग में अपने कॉम्पिटिटर को देखना है, जो बड़े-बड़े कॉम्पिटिटर हैं। और एक तो ना अपना जो कंपटीशन है हमेशा बड़े लेवल से किया करो, छोटे मोटों को मत देखा करो, ठीक है, कि जो बड़े लेवल पे है वो क्या ऑफर कर रहा है, क्या आप उसके टक्कर का कुछ दे पाओगे? अगर बोट हजार ऑर्डर दिन के ले रहा है तो क्या आप 300, 400 ऑर्डर, 500 ऑर्डर दिन के ले पाओगे इनिशियल स्टेज पे या थोड़े सी बाद में जाकर? तो इस तरीके से आपको कंपैरिजन करना है और अपना ब्रांड बिल्ड करना है। तो दोस्तों ये थी मेरी वीडियो कि आप Amazon पे अकाउंट बनाओ, काफी ऑफर चल रहे हैं Amazon के, ठीक है, और क्या नाम है अपना ब्रांड बिल्ड कैसे करना है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए।